हेलो दोस्तो मैं रोगी आपको स्वागत कता हूँ आपी के चैनल में जैसे कि आप थमनल देख सकते हैं आज हम WSP Parts and Their Features के बारे में डिसकसन करेंगे चलिए वीडियो को सुरू करते हैं पहले हम Parts के बारे में जानेंगे उसके बाद उसका जो Features है जो उसका काम है उसको हम डिसकसन करेंगे चलिए वीडियो को सुरू करते हैं पहले Parts देखेंगे उसके बाद उसका जो काम है उसके बारे में हम लोग Step by Step डिसकसन करेंगे चलिए Parts के नाम जानते हैं पहला तो आता है आपका फोनिक हुई लियाता है उसके बाद हम लोग देखते हैं speed sensor और sensor के बुलाता है उसके बाद जो है junction box आता है और next जो है dump valve है और last में WSP CPU रहता है WSP CPU इसको brain बुला जाता है इसे जैसे कि हम लोग का computer होता है computer में जैसे CPU होता है central processing unit होता है WSP उस तरह का ही काम करता है चलिए parts का कुछ photo देखेंगे diagram देखेंगे कैसे parts है और उसका जो काम है उसके बारे में हम लोग discussion करेंगे phonic wheel के बारे में देखेंगे चलिए phonic wheel कुछ इस तरह का दिखता है चलिए इसके बारे में कुछ जानते है it is mounted on axle box ये axle box के अंदर रहता है और axle में mount किया है इसको दूसरा point देखते है it is mounted with 3 nut which 21 newton per meter torque pressure required इसको जो mount करने के लिए जो 3 nut लगा गया है वो 21 newton per meter torque pressure से tight किया गया है अभी नया rules के इसाब से ये 28 से 30 newton per meter torque pressure में रहता है चलिए next point देखते हैं next point जैसे देख सकते हैं number of teeth 80 रहता है इसमें 80 number of teeth रहता है चलिए next point देखते हैं in one coach four phonic wheel fitted in four axle तो एक coach में four axle होता है four axle में different axle में different phonic wheel लगाता है एक axle में एक phonic wheel और इसका जो main phonic wheel का काम है जब घुमता है तो इसका जो teeth को sensor cable speed sensor जो है उसको reading करता है चलिए हम लोग speed sensor के बारे में उसमें हम discussion करेंगे चलिए next देखते हैं next जो parts है speed sensor और sensor cable चलिए कुछ इस तरह का रहता है fitted रहता है axle box के साथ junction box के साथ भी connect रहता है जो भी है information axle box से लेके यह junction box में पहुंचाता है speed sensor are fitted between axle box and junction box जैसे के हम बता चुके है चलिए next point देखते है it helps read the phonic wheel movement information and forward to WSP CPU यह जो है phonic wheel से अपना wheel movement का information collection collect करता है और इससे WSP को send करता है जो CPU है उसमें send करता रहता है चलिए next point देखते है in one coach four sensor cable fitted in four axle एक कोच में चार sensor cable रहता है चार different axle में यह fitted किया गया है जैसे की चार phonic wheel fitted किया गया है उससे यह information लेके CPU को भेशता है चलिए next parts देखते है next parts जो है junction box है junction box के बारे में हम बताएंगे कुछ इस तरह का junction box रहता है इसमें जो speed sensor से जो cable आया हुआ है तार आया हुआ है इसमें connected है और यहां से dump valve के लिए भी connection गया है और WSP CPU के लिए भी connection गया है तो यह है बीच बाला जो है connection को एक together करता है हम लोग step by step बता रहे हैं इसलिए कि आपको समझ में आए चलिए junction box का जो काम है उसके बारे में जानेंगे पहला point जो है speed sensor और जो sensor cable है और dom valve and WSP CPU connection are connected in junction box जैसे कि हम पहले बता चुके हैं junction box में सब का connection एक साथ connected रहता है dump valve के बारे में जानेंगे dump valve कुछ इस तरह का दिखता है पहले हम basic में इस जानकारी दे चुके हैं हम इसमें सिर्फ उसका काम के बारे में discussion करते हैं चलिए point देखते हैं dump valve helps in release the BC pressure with command of WSP CPU dump valve क्या करता है अगर WSP CPU इसको command देता है तो ये BC pressure को release कर देता है जिसके कारण जो आपका brake release हो जाता है चलिए next point देखते हैं in one coach four dump valve are fitted जैसे कि चार एक्सल है उसी तरह का चार एक्सल में अलग-अलग fitted किया गया है dump valve चलिए दूसरा पार्स देखते हैं दूसरा पार्स जो है WSP CPU है जो main function main sub इसमें store रहता है चलिए इसका जो तस्बीर है अब देख सकते हैं इस तरह का CPU रहता है AC में ये उपर रहता है और non-AC में ये नीचे fit rate किया जाता है चलिए इसका जो point से जानेंगे इसका काम this is the brain of WSP इसको brain कहा जाता है WSP का जो पूरा command process यहीं से ये forward करता है चलिए next point देखेंगे store all information like covered distance, code error सब information ये store करके रखता है चलिए next point देखेंगे in one coach one WSP CPU are fitted एक coach में एक WSP CPU दिया जाता है और ये जो है चार्ट डिफरेंट एक्सेल बॉक्स से through sensor cable sun box होते हुए इसमें information transfer किया जाता है तो ये WSP CPU इसको store करता है और जैसे कि इसको repair करने में इसको मदद करता है चलिए ये तो हो गया WSP parts और जो है आपका वर्स के बारे में features जो है इसके बारे में अगला वीडियो हम इसका जो code है जो code error आता है उसको कैसे solve किया जाएगा उसके बारे में हम discussion करेंगे code को पहले समझेंगे तब तक इसको आप practice कर सकते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में Thank you दोस्तो कर दोस्तो